साधना और समाधान चैनल देख रहे सभी भक्त जुनों को जय माता की आज मैं आपको चैनल के मादिम से ग्रहन काल में के कैसे आप अपने शत्रू की शक्ती को खत्म कर सकते हैं आप अपने शत्रू का बिनास कर सकते हैं माता मसानी मेलडी की शक्ती और एक निम्बू के तोटके के द्वारा तो आपने जब भी चंदर ग्रहन लगे जा सूर्य ग्रहन लगे तब आपने एक निम्बू लेकर आना है और एक निम्बू को आपने चार भागों में काट लेना है लेकन ये जो चारों भागों होंगे निम्बू के ये अलग अलग नहीं होने चाहिए जैसे आप स्क्रीन के उपर जे देख रहे हैं और उसके बाद आपने चारों भागों के उपर आपने अपने शत्रू का नाम लिखना है किसी मारकर के द्वारा बलैक मारकर के द्वारा और आपने एक चुटकी इन चारों भागों में आपने सिंधूर की इनमें आपने डाल देनी है और उसके बाद आपने इस निम्बू को माता मसानी मेल टी जी का ध्यान दरते हुए और आपके शत्रू का बिनासो जही कामना करते हुए आपने इस निम्बू को अपने घर की छट के उपर रख देना है और जितनी देर कोई भी गरहन लगा रहे चाहे वह चंदर गरहन हो चाहे वह सूर्य गरहन हो तब तक आपने इस निम्बू को नहीं उठाना और जब गरहन समापत हो जाए तब आपने इस निम्बू को उठा लेना है और घर से वहर आपने थोड़ी सी अगनी चेतन करने के बाद चाहे हैं वह उपलों की अंग्यारी की अगनी भी आप बना सकते हैं जा लकडी को भी आप जलाने के बाद अंग्यारी बना सकते हैं उसके बाद आप ने इस निम्बू को घर से वार जला देना है तो इससे जो भी आपका कोई शत्रू है उसका पूर्ण रूफ से विनास होगा और जो भी उस शत्रू ने आपके घर पर वार के उपर कोई बुरी शक्ती लगाई होगी आपके घर के उपर तो उसका भी विनास होगा पूर्ण रूप से माता मसानी मेल्टी की शक्ति के द्वारा और इस निम्पू के उपाए के द्वारा तो भक्त जनों अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगी तो इसको लाइक और शेर करें साधना और समाधान चैनल को सबस्क्राइब करें फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ तब तक जय माता काली जय बाबा भाय रवनात